हलो फ्रेंट्स आज जैसी नेक्स्ट एग्जाम्पल्स कर देया डेरिवेटिव बाइ फिस्ट प्रिंसिपल ओकी ता फिस्ट क्वेशन इस दे नाल सादेखुल fx is equals to log of 1 plus 2x इस ता सी डेरिवेटिव करांगे बाइ फिस्ट प्रिंसिपल ता इस देले इस आठेकुल फॉर्मूला होंदे है f-x is equals to limit h approaches to 0 fx plus h minus fx divide by h एके ता इस फॉर्मूला सी अप्लाई करांगे होने इस फंक्शन देली so this is equals to limit h approaches to 0 fx plus h ता जो fx गिवन है उस दी जगाते की होना चाहीद है x plus h ता जो x से फंक्शन चे साठेकुल इसनो रिप्लेस करदांगे x plus h चाहीद ता log 1 plus 2 into x दी जगाते की लिखांगे x plus h minus fx fx दी वाल्यू as it is log 1 plus 2x divide by this h so this is equals to limit h approaches to 0 log 1 plus 2 जो है इसनो मल्टिप्लाई कर दो so this is 2x plus 2h minus log is same as 1 plus 2x divide by h so this is equals to limit h approaches to 0 इस जो 1 by h चाहीद नो से लिख सादे है 1 by h into this log log दी एस एक प्रोपर्टी यूस करांगे log अगर सादे कोल m minus log n होंदा है ता सी इसनो लिख सकते है log m by n ओके इस सादे कोल लॉग दी प्रोपर्टी है ता log m minus log n equals to log m by n so इस अटे कोले की यह log यह value m दी है minus a log n है ता इसनो सी की लिख सादे है log m means this 1 plus 2x plus 2h divide by this 1 plus 2x ओके clear है प्रोपर्टी so this is equals to limit h approaches to 0 1 by h यह as it is लिखांगे into log log ते नाल दीखो 1 plus 2x है नीचे और उपर भी सादे कोल की है 1 plus 2x यह दो टर्म्स इना नाल सी separate करके लिखांगे जो denominator है ता 1 plus 2x by 1 plus 2x ओके प्लस जो यह 2h है उसते नीचे सी separate कर दांगे 1 plus 2x ओके तो यह cancel out हो जेगा तो यह cancel हो के सादे कोल किया जेगा 1 so limit h approaches to 0 1 by h into log 1 plus this 2h by 1 plus 2x clear इस दे नाल यह से लोग दीख प्रोपर्टी होर यूस करांगे ता उस दे नाल सादे कोल की हुंद है limit h approaches to 0 1 by h यह आज़ेटी सी रहेगा और इस दे नाल सी जो सादे कोल 1 plus something जो यह सादे कोल उस दा सी reciprocal लगे बनाने ता जो ही है एदा reciprocal लेती लिख देने ठीक है so 1 plus 2x reciprocal यह उपर आजेगा यह नीचे आजेगा 2h okay clear so जो यह factor सी बनाया हुए है एक factor नाल असी इसनो रैसी ब्रोकल लिख दांगे इस factor दा means 2h by 1 plus 2x ता कि असी इसनो cancel कर दिये ता इस दे नाल की होजेगा सादे जो question आदे विच कोई भी effect नी आएगा because असी math दे विच कोई भी चीज अपने वालनो अड़नो आड़नों नी कर सकते so that's why असी इसनो इता लिख सादे है because यह cancel out होजेगा एस article जो है log as it is लिखने log one plus two h by one plus two x clear हो न सी की करना है जो असी इस तर ऐसी ब्रोकल लाए है इसनों असी पावर दे विच लाग दे विच लेके जाना है इस तो पहलना लाग दी एक प्रोपर्टी नोट कर लो जो लाग M उस दी पावर दे विच होंदा है N यह M दी पावर होएगी N तासी इसनों की लिखसा दे है N जो है वो अग्य लिखसा दे है यह होजेगा N log M ओके अगर साधे कोले A गिवन है तासी इस तरीक की न लिखसा दे है अगर A गिवन है ता इस तरीक की न लिखसा दे है होंगी इसाधे कोल असी इसनों यूज करांगी इस अडेकोल वैल्यू है एन दी, ओके यह अग्गे है, और इस अडेकोल की यह नाल लॉग है, तासी जो अग्गे लिख्या हुए है इसनु पावर देविच लेखे जाने है, ठीक है, इस अडेकोल की में लिखांगे, limit h approaches to 0, जो चीज़ अनु नहीं चाहिए है, separately, उसनु उसी as it is प्यारान देवागे, सो एक 1 by h साडेकोल as it is रहेगा, और इस factor जो चीज़ नाल लिख्या हुए, 2h by 1 plus 2x, यह वी as it is रहेगा, ठीक है, सिर्फ ए वाला factor है जिनु उसी पावर चले लेके जाना होगे, ताई हो जोगा, log 1 plus 2h by 1 plus 2x, और इस ती यह पावर देविच चला जाएगा, 1 plus 2x by 2h, इस ती चो तो limit असी put कर दे हैं, ताई limit दे लेगे एक साडेकोल, एक होर formula मैं use करूँगे थे, ताई उस दे विच की होंदा है, limit x approaches to 0, 1 plus e raise to power, sorry, so limit x approaches to 0, 1 plus x raise to power 1 by x, ओके, limit x approaches to 0, 1 plus x raise to power 1 by x, ताई अगर साडेकोल एदन दा function होंदा है, means की होंदा है, 1 एते fix है, और जो ए x है, एस दी x से जगाते कोई भी value हो सकती है, और बट ए वैल्यू एदन दी होनी चाहिए है कि जदों से limit पूट करांगे, ताई चाहिए 0 बननी चाहिए, और जो इस दी power है, वो एस चाहिज दा reciprocal होनी चाहिए, ताई इस आठेकोल की होईगा, 1 by x, ताई इस दी value साठेकोल की होंदी है, e, ता इस दी limit की होंदी है, e, ठीक है, ये limit the concept है, वो ही आसे इते use करांगे होन, ताई साठेकोल की आदेगा, limit h approaches to 0, ए फेक्टर देखो, h channel h cancel होजेगा, ता की आएगा, 2 by 1 plus 2x, इन्टू, जो ये log है, log as it is रहेगा, आसे limit नो log दे अंदर लिख सकते हैं, ठीक है, अगर एक बार तोसी एद्धा भी लिखना है, ता limit नो असी log दे अंगल दे विच लिख सा दें, ता सी इस नो एक साथ लिख लांगे, 1 plus 2h by 1 plus 2x, this whole raise to power 1 plus 2x by 2h, होन तोसी देखो, ए चीज जो है, एस नल comparison करके देखो, h 0 नो प्रोच कर रहे है, so a वाला जो factor है, अगर h नो 0 पुट करेंगी, ता 0 by something, 0 by something always 0, so इस दी value जाडेकोल कियाएगी, 0 आदेगी, और जो जाडेकोल a है, उस दा receiver हो close दी power दे विच है, satisfy कर रहे है, रूल है, ता इस दी limit जो है, हो कियाएगी, e आएगी, so this is equals to limit h, okay, limit जो है, फिर असी अंदर function देविच लेके गाए है, और ए function उसी बाहर लिख सादे है, because एदे विच किते भी h नी use हो रहे है, limit सादी किस दे चल रहे है, h ते, और एदे विच h नहीं है, so वसी element होनने ही लिखाँगे, so एक यह आएगा, 2 by 1 plus 2x, log, and जो एस आडेकोल है, इस दी limit कियाएगी, e, okay, और log दी प्रोपरडिशन हो यह पाता, log दी value किनी होन दी है, 1, so इस दी value कियाएगी, 1, so 2 by 1 plus 2x, ए रहे जेगा सादे कुल, okay, clear, so इस दी आल, next question है सादे कुल, second, fx is equals to e raise to power 3x, so इस दा derivative होना सी करना है, by first principle, so f dash x is equals to limit h approaches to 0, f of x plus h minus fx divide by h, so this is equals to limit h approaches to 0, x से जगा रिप्लेस कर दो x plus h, e raise to power 3 into x से जगा रिप्लेस करांगे x plus h, minus fx is as it is, e raise to power 3x, divide by h, okay, so this is equals to limit h approaches to 0, इस दो अंदर multiply कर दो, तब e raise to power किया जगा, 3x plus 3h, minus e raise to power 3x, divide by h, और जो power दे बिच है, वो असी सेपरेट कर सकते हैं, जो दो base swim होन, तब powers add हो जगा दियें, ता सिमिलरली असी इसनू, सेपरेट करके भी लिख सा दियां, e raise to power 3x, into e raise to power 3h, minus e raise to power 3x, divide by h, clear है, उस्तो बार दिखो, e raise to power 3x, e raise to power 3x, ए दोना दे विच्चो साड़े पोल किया आएगा, common, ता सिसनू common लेलांगे, ता ए की बनेगा, limit h approaches to 0, e raise to power 3x, common, into e raise to power 3h, minus 1, divide by h, ओके, एस दे विचा सिसने किते भी h नी यूस कार रहे, सो एस नोसी limit तो बार दिख सक दिया, e raise to power 3x, और इसते विच्च किया साड़े कोल, limit अपलाई करनी, s factor दे, e raise to power 3h, minus 1, divide by h, ओके, ता हुन साड़े कोल होर इसते विच, formula होंदा है, e ले, वसी limit दाओ, concept यूस करांगे, if limit x approaches to 0, e raise to power x, minus 1, divide by x, छीक है, अगर साड़े कोल इस होंदा है, ता इस दी, जो value है, वो की अंदी है, इस दी limit की अंदी है, 1, और इस दी विच्च भी, एक condition apply होनी चाहिए है, जो x 0 नो प्रोच कर रहे है, ता ए e दी पावर दे विच्च जो है, इस दी पावर दे विच्च जो आप 3H है, बट साड़े कोल जो है, ओकी है, h है, ता इस मींज एते सानो 3H चाहिए है, तो असी की करांगे, 3, 4, डिवाइड कीता होया है, तो अगर एते 3, 4, डिवाइड कर रहे हैं, तो 3, 5, multiply भी करांगे, इसे, बिकोज 3, 3, 3, cancel होजएगा, थेन, बैक स्टैप पसी, सेम लाइ सकते हैं, तो 3, 9, multiply एं, 3, 9, divide कर रहे हैं, तो 3, 9, multiply कीता, एं, 3, 9, divide कीता, और हुण साड़े कोले, इस कंसेप्ट सेम बान रहे, जो 3, e दी पावर दी विच चे, 3, h, सेम साड़े कोले, डिनोमिनेटर चे, 3, h, clear, तो इस देना साड़े कोले हों, जो e limit है, इस दा अंसर की आएगा, 1, ठीक है, तो इस दा अंसर 1 आएगा, तो साड़े कोल आंसर की रहे जएगा, only this, 3, e raised to power x, इस देकोल आंसर है, next question, third, fx is equals to, x raised to power, 2n by 3, okay, उन्हें, x दी पावर साड़े कोल है, सम्थिंग, फ्रेक्शन दे विच है, ता इस ता सी बाई प्रिंसिपल, जो है, derivative करना है, ता f dash x, की होएगा, limit, h approaches to 0, f of x plus h, minus fx, divide by h, so this is equals to, limit, h approaches to 0, ता इते सी, fx नो replace करने, x plus h दे विच, ता की हैगा, x plus h, raised to power this, 2n by 3, minus fx, ये same as, x raised to power, 2n by 3, divide by this h, so this is equals to, limit, h approaches to 0, इन्टो जो, ए नीचे दिनोमिनेटर दे वेच, h है, इसनो असी 1 by h, एमें लिक्सर दे, इन्टो असी ये terms लेखांगे, ये terms दे वेच, होने की आएगा, साड़े कुल, एक result होने, साड़े कुल सीरीज दा, असी वेच दे वेच अप्लाई करांगे, so, उस दे लेगी, 1 plus x, ठीक है, उस दे पावर साड़े कुल की होईगी, इन्टो एवाली टर्म जो 1 दे वेच एड़ होई है, x, उस दो नेक्स टर्म की होई है, जो n है, और इस दे वेच वेच एक माइनस कर दो, n-1, इन्टो जो x है, is the square, जो एवाली टर्म है, means second term is the square, and this factor divide by 2 factorial, and plus n into n-1, इस दो एक next factor लेना है, n-2, हर वाल एक factor एड़ होई जाएगा, इस दे वेच चा, and x raise to power की होईगी, साड़े को 3, एक इक इन्टी ग्रीज होजेगी, and divide by 3 factorial, and up to so on, चीक है, एस सीरीज हों दिया है, बट एस सीरीज जादा complicated लग रही है, बट आसी n नी यूज नी करांगे, आसी बहुत थोड़ा इन्टी यूज करांगे, question दे वेच्छ, ता first of all असी 1 plus x, इस टाइप दा इसी, इसनो convert करने है, तो असी की करांगे, first of all, x दी जो power है, 2n by 3, ता इसनो असी common लेलांगे, इसनो अकर असी इस factor चो common लेलांगे, ता साड़े कोल की रहेगा, जो इतने साड़े कोल रहेगा, 1 plus h, एतो x common आजेगा, बट इतने x नहीं है, ता x नाला सी divide कर देने, और इस दी power की आजेगी, 2n by 3, छीक है, minus, इस दे विच्छ, इस दी वेच्छ, इस factor सी common लेलांगे, ता इस साड़े कोल की आएगा, minus 1 रहेजेगा, ओके, और हों दिखो साड़े कोल, इस इरी जो है, सेम बन रही है, 1 plus x, 1 plus x दी जगा साड़े कोल की है, h by x, clear, और n दी जगा दे साड़े कोल, इस पावर है, तास इस नो as it is, खोल देने से सी रिजेनल, so limit h प्रच्छ दो 0, 1 by h, इन्टू, इन्टू, जो x है इस नो भी है सी, इलिक सर दिया है, 2n by 3, चीक है, इन्टू, इन्टू जो साड़े कोल है बचेगा, 1, फर्स्ट टर्म जो हुंदी है, साड़े कोल 1 हुंदी है, plus, जो सेकिंड टर्म है, पावर, इन्टू दिस, इन्टू दि मुल्टिप्लाई दो हुंदी, तब इस मीन्ज एदी इन्टू दि मुल्टिप्लाई करने हुंदी, मीन्ज 2n by 3, जो पावर है, इन्टू जो एचीज है, h by x, प्लस, अग्ये फेक्टर दे फिच देखो, मैं बेसिक जो है थो, इन्टू कंसेट्ट दा साइज था कि यह साड़कुल, जो x है साड़कुल एवाला, उस दे इदी पावर 1 है, इधे इदी पावर 2 है, इधे पावर 3 है, तब मेंज x दी पावर इधे इंक्रीज हो रही है, तब आसी x दी, जो इधे पावर है, जो अगिए है उते दी देखनी है, एच दी पावर, तब है एच दी पावर, फर्स्ट अग्रख साड़कूल 1 है, शैकिंड फैक्तर चाँ, एच दी पावर किनी होगी 2, एड सेम आज थार्ब फैक्तर देवे, शाड़क्द किनी होगी, H दी पावर 3 So this means जा सी लिख सादे है Next plus होने गिया Terms Containing H Square H square जा फिर जा सी लिख सादे है Higher power of H Higher power of H Okay और उन्ना नो सी सारे नो लिखांगी नी Minus 1 As it is So यह 1 plus है यह 1 minus है यह तर सादे कोल cancel out हो जेगा So जो सादे कोल बाकी बचेगा वो देखो की बन रहा है Limit H approaches to 0 X raise to power 2N by 3 by H और बाकी सादे कोल जो यह बच रहा है इस दे विच्चो की कर रहा है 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 H common ले रहा है इस दे विच्च की आजेगा First जो term है सादे कोल यह term है H common ले आजी तक की आएगा 2N by 3X ठीक है Plus higher power जो है H दिया उसनो तुसे कोई भी notation दे सकते हो मैं capital H दा नाम देता higher term power of H ठीक है यही बचनी है सादे कोल उस तो बाद हैस्ते नाल देखो H नाल जो H है cancel होजेगा तो this means next term कियागी जो दोसी H दी value 0 put करांगी तो एथे सादे कोले किते भी H नहीं है H की दे विच्च आएगी इनना term दे विच ठीक है इस दी पावर सादे कोल की higher power 2, 3, 4, 5 तो जो यहीं 2 पावर minimum term लगी है तो दे विच्च भी यही H जो कामल लाली तो यह थे 1 term 1 H first term च होएगी H square next term H cube next term तो this means H सारे क टाम दे विच्च आ रही है इनना terms दे विच्च हो ठीक है 2N by 3 एंड इन्टू सादे कोल नाल की बचेगा 2N by 3X ओके और एक यह सादे कोल X दी पावर है और यह भी सादे कोल X है ता X दो बिना जो सादे कोल आ रहे है 2N by 3 और ए जो X है इस दी पावर मों आसी calculate कर लेने है 2N by 3 और यह जी पावर नीचे 1 है उपर लेगे जामागे ता minus 1 होजेगी ता minus 1 पावर चैड होजेगा ओके तो इस इस इकोल चूट 2N by 3 और इस ता सी LC म लावागे ता X दी पावर कियागी 2N minus 3 by 3 तो इस इस आंसर ओके क्लियर अगर नहीं समझाए तो तुसे एक वारी वीडियो नहीं रिपीट करके दुवारा देख साग देऊ थैंक यू फॉर वोचिंग